नमस्कार, आदाब। न्यूज़ क्लिक के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मैं अदिति। चलिए नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। हसदेव बचाने के लिए आदिवासियों ने निकाला 300 किलोमीटर का मार्च। Lakhimpur के किसानों की याद में आज मनाया गया शहीद किसान दिवस, तिकोनिया में हुई अंतिम अरदास। जम्मू कश्मीर के पूंछ जंगल के पास भड़की हिंसा में जेसीओ समेत पांच लोगों की मौत। बाल विवाह से हर रोज दुनिया में 60 और दक्षिण एशिया में छह लड़कियों की जाती है जान, रिपोर्ट ने बताया। और कोरोना अपडेट, देश में छह महीने बाद कोरोना के 15,000 से कम नए मामले दर्ज हुए। अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात छत्तीसगढ़ की। छत्तीसगढ़ के सरगुजा जिले में गोंड आदिवासी समुदाय हसदेव अरण्य के घने जंगल के बीचों बीच स्थित एक और कोयला ब्लॉक केते बेसन में चल रहे अभियान के खिलाफ अपने प्रतिरोध को जारी रखे हुए हैं। अपनी बात सुनाने के लिए वे 300 किलोमीटर की पदयात्रा पर हैं। देखिए न्यूज़ क्लिक के लिए मनीष की ग्राउंड रिपोर्ट।
हम जंगल में नहीं घुसे then company मन ला अदानी ला न हम बस्ती में नहीं घुसे then.
Notified corridor नहीं है, लेकिन हाथियों का प्रेजेंस वहाँ पे हमेशा से है। इतने कमिटमेंट्स रहे हैं, पॉलिटिकल कमिटमेंट्स रहे हैं हसदेव को बचाने के लिए। खुद कांग्रेस पार्टी की गवर्नमेंट का अपना कमिटमेंट रहा है इसको बचाने के लिए, जब राहुल गांधी खुद 2015 में मदनपुर में आके खड़े हुए।
हमारे साथ बहुत बड़ा धोखा कर रही है। सरकार और कंपनी मिल करके हमारा जो जगह ज़मीन है उसको छीना जा रहा है।
नमस्कार, मैं हूं मनीष। अपने जंगल, ज़मीन और पर्यावरण को बचाने के लिए, संस्कृति को बचाने के लिए सरगुजा ज़िले के उदयपुर क्षेत्र से, फतेहपुर क्षेत्र से करीब 300 ग्रामीण आदिवासी भाई बहन रायपुर के लिए निकले हैं। रायपुर छत्तीसगढ़ की राजधानी है। रायपुर में मुख्यमंत्री और राज्यपाल से ये मुलाकात करने निकले हैं। सरकार बनने से पहले राहुल गांधी ने इन्हें वादा किया था कि इनकी जल, इनके जो जंगल है, इनकी जो ज़मीन है वो सुरक्षित रहेंगे, पर छत्तीसगढ़ में जैसे ही कांग्रेस की सरकार आई, सरकार अपने वादे से भी पलट गई और आज अडानी का साथ देते हुए लगातार इनके क्षेत्र में जो कोल माइंस, उस कोल माइंस के विरोध में ये रैली जो है इस तरीके से पदयात्रा निकाली गई है। करीब 300 किलोमीटर की पदयात्रा है। अभी हम रायपुर हाईवे पर करीब रायपुर से 75 किलोमीटर पहले एक जगह पर ठहरे हुए आप देख सकते हैं जो लोग हैं पैदल चलने वाले थक कर चूर हो चुके हैं, पर इनका हौसला अब भी वैसा ही है। ये रायपुर तेरह तारीख को पहुंचेंगे और तेरह तारीख को मुख्यमंत्री भूपेश बघेल से इनकी मुलाकात होगी, जहां ये अपनी बातों को रखेंगे। हमारे साथ छत्तीसगढ़ बचाओ आंदोलन के प्रमुख हैं, इस पूरे पदयात्रा में नेतृत्व कर रहे हैं आलोक शुक्ला जी। हम उनसे बात करेंगे कि आखिर क्या मांगे हैं और आखिर क्यों ऐसी स्थिति बन गई कि आज पदयात्रा करना पड़ा। रायपुर के लिए निकले हुए हैं, कितने ग्रामीण हैं आपके साथ में और कितने किलोमीटर की ये पदयात्रा है?
अभी लगभग 300 से ज़्यादा लोग हैं जो लगातार चल रहे हैं और जब रायपुर पहुंचेंगे तो और बड़ी संख्या में लोग शामिल होंगे। तीन
मांगे आपकी क्या है, प्रमुख मांगे क्या हैं और किस वजह से ये पदयात्रा निकालनी पड़ी है?
देखिए, Hasdeo का जो इलाका है, जो एक समृद्ध वन इलाका है, यहाँ पे कोयला खनन परियोजनाओं में विशेष रूप से अडानी के लिए उस पूरे इलाके को तबाह किया जा रहा है। पांच कोल ब्लॉक अभी शुरू की जा रही हैं। एक तो ग्राम सभाओं ने विरोध किया था, उसके बावजूद भी, विरोध के बावजूद भी आवंटन हुआ। अब ग्राम सभाओं के विरोध के बावजूद भी गलत तरीके से, गैरकानूनी तरीके से कोल बैलिंग एक्ट से भूमि अधिग्रहण हो रहा है। दूसरा बड़ा सवाल है कि जो वन स्वीकृति की प्रक्रिया, उसमें वन अधिकार मान्यता कानून का उल्लंघन करके फर्जी ग्राम सभा प्रस्ताव के आधार पर पलसा कोल ब्लॉक की भूमि वन स्वीकृति हासिल की गई। Hasdeo का जो इलाका है, हम सब जानते हैं कि बहुत समृद्ध वन इलाका है। आदिवासियों की आजीविका, संस्कृति, अस्तित्व तो जुड़ा ही है, लेकिन ये पूरे छत्तीसगढ़ नहीं बल्कि मध्य भारत के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। बांगो बांध, मिनी माता बांगो बांध Hasdeo नदी का कैचमेंट है, जिससे ढाई लाख हेक्टेयर की सिंचाई होती है। ये स्वयं मंत्रालय ने संपूर्ण इलाके को 2010 में नो इलाका घोषित किया था और कहा था कि यहाँ माइनिंग नहीं होनी चाहिए। बावजूद इसके इस यहाँ पे पर जो पर्यावरण की चिंताएं हैं उसको दरकिनार करके, Hasdeo नदी और जो किसानों को पानी जाता है उसकी चिंताओं को दरकिनार करके, आदिवासियों के जो संवैधानिक अधिकार हैं, जो कानूनी अधिकार हैं, उनको दरकिनार करके, साइड करके और सिर्फ कॉरपोरेट मुनाफे के लिए माइनिंग की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जा रहा है। लगातार आंदोलन के बावजूद भी लोगों की मांगों पर कोई संज्ञान नहीं लिया गया, जबकि स्वयं कांग्रेस पार्टी ने Hasdeo के आंदोलन को 2015 में समर्थन दिया था। राहुल गांधी पहुंचे तो उन्होंने कहा था कि जंगल जमीन आपका है, किसी को भी यहाँ से विस्थापित नहीं होने दिया जाएगा और कांग्रेस पार्टी आपकी लड़ाई में साथ है। लेकिन दुखद रूप से कांग्रेस में की सरकार भूपेश बघेल के नेतृत्व में बनी है, वो Hasdeo के साथ जो वादा किया था उस वादे को पूरा करने के बजाय अंततः सरकार अडानी के दबाव में चुप बैठी हुई है और जो गैरकानूनी कार्य हुए हैं, जो संवैधानिक प्रक्रियाओं का उल्लंघन हुआ है, उसको सतत यथावत जारी रखते हुए अभी पलसा कोल ब्लॉक की माइनिंग शुरू की जा रही है। यदि ये पांचों कोल ब्लॉक खुल गए तो सात गांव सीधे रूप से विस्थापित होंगे, पंद्रह गांव अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित होंगे, सत्तर हजार से एकड़ से ज़्यादा घना वन क्षेत्र समाप्त होगा और ये पूरे Hasdeo को खोलने की कयावत है।
अगली खबर Lakhimpur के किसान हत्याकांड से जुड़ी। Lakhimpur खीरी में 3 अक्टूबर को गृह राज्य मंत्री अजय मिश्र के बेटे आशीष मिश्र की गाड़ी से कुचल दिए गए चार किसानों की याद में संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर आज देश भर के किसानों ने शहीद किसान दिवस मनाया।
संयुक्त किसान मोर्चा ने एक बयान जारी कर इसका आह्वान किया था। बयान में अंतिम अरदास की भी बात की गई थी, जिसके तहत आज Lakhimpur खीरी के तिकोनिया गांव में हजारों की संख्या में किसानों ने इकट्ठा होकर अंतिम अरदास की, यानी मृत किसानों को याद किया। आपको बता दें कि मंत्री का बेटा आशीष गिरफ्तार हो चुका है, मगर किसान पिता अजय मिश्र की गिरफ्तारी और बर्खास्तगी की मांग पर डटे हुए हैं। साथ ही आने वाले समय में किसान आंदोलन का नेतृत्व कर रहे संयुक्त किसान मोर्चा और कई अन्य कार्यक्रमों का भी ऐलान कर चुके हैं। जम्मू एवं कश्मीर के पूंछ जिले में सोमवार को आतंकवादियों ने के साथ जारी मुठभेड़ में एक जूनियर कमीशन अधिकारी जेसीओ और चार अन्य जवानों की मौत हो गई। रक्षा मंत्रालय के प्रवक्ता लेफ्टिनेंट कर्नल दिवेंद्र आनंद ने कहा कि विशेष सूचना के बाद पूंछ जिले के सुरनकोट इलाके में नियंत्रण रेखा यानी एलओसी के कृष्णा घाटी सेक्टर के करीब के गांवों में घेरा और तलाशी अभियान शुरू किया गया था। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत चन्नी ने हमले में शहीद नायब सूबेदार जसबिंदर सिंह, नायक मनदीप सिंह, सिपाही गज्जन सिंह के परिवारों को 50 लाख रुपए और परिवार के एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने की घोषणा की है। इनमें से एक जवान Uttar Pradesh का भी था। बताया जा रहा है कि अभी भी शोपियां में मुठभेड़ जारी है। अब चलते हैं बाल विवाह पर। बाल विवाह से दुनिया में हर दिन 60 से अधिक लड़कियों और दक्षिण एशिया में एक दिन में 6 लड़कियों की मौत होती है। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस पर जारी एक नए विश्लेषण में दावा किया गया है कि बाल विवाह के कारण गर्भधारण और बच्चों को जन्म देने की वजह से हर साल तकरीबन 12,000 लड़कियों की मौत हो रही है। सेव द चिल्ड्रन की इस रिपोर्ट में कहा गया है कि दक्षिण एशिया में हर साल बाल विवाह से संबंधित 2000 मौत होती है। इसके बाद पूर्व एशिया और प्रशांत क्षेत्र में 650 और लातिन अमेरिका तथा कैरिबियाई देशों में हर साल 560 मौतें होती हैं। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि हर साल अनुमानित रूप से गर्भावस्था के कारण 22,000 लड़कियों की मौत हो रही है और बाल विवाह से बच्चों का जन्म हो रहा है। बाल विवाह से हर दिन 60 से अधिक लड़कियों की मौत होती है और दक्षिण एशिया में हर दिन 6 लड़कियों की मौत होती है। इस बीच राजस्थान से खबर आई है कि बाल विवाह के रजिस्ट्रेशन यानी चाइल्ड मैरिज रजिस्ट्रेशन बिल से जुड़े प्रावधान वाला विवादित बिल गहलोत सरकार वापस लेने की तैयारी में है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने सोमवार को कहा कि विधानसभा में हाल ही में पारित राजस्थान अनिवार्य विवाह पंजीकरण संशोधन विधेयक 2021 को फिर से जांचने के लिए वापस लेने का फैसला लिया गया है। गहलोत ने कहा कि राज्य सरकार राज्यपाल से विधेयक को कानूनी परामर्श के लिए वापस करने का आग्रह करेगी।
अब चलते हैं कोरोना के आंकड़ों पर। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 12 अक्टूबर को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में आज छह महीने बाद कोरोना के 15,000 से कम यानी 14,313 नए मामले दर्ज किए गए हैं। इसके अलावा कोरोना से 24 घंटों में एक सौ इक्यासी मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश में कोरोना से पीड़ित करीब 27,000 मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों में 12,447 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना संक्रमण के मामलों की संख्या बढ़कर लगभग तीन करोड़ से कुछ ज़्यादा अधिक ऊपर है, जिनमें से अब तक चार लाख पचास हज़ार नौ सौ तिरसठ लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित 98.04 फीसदी यानी तीन करोड़ तैंतीस लाख बीस हज़ार सत्तावन मरीजों को ठीक किया गया है और एक्टिव मामलों की संख्या घटकर ज़ीरो दशमलव सिक्सटी थ्री परसेंट यानी दो लाख चौदह हज़ार नौ सौ हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की अब तक 95 करोड़ 89 लाख 78,049 डोज दी जा चुकी है, जिनमें से 65 लाख 86,092 वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज का डेली राउंडअप इतना ही। न्यूज़ क्लिक से जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। खबरों को और विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट NewsClick डॉट इन पर लॉग इन कीजिए और हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर फॉलो कीजिए। धन्यवाद।